भाई लोग सबसे पहले आप लोग यहाँ पर देख सकते हो हमको यहाँ पर इस ऐप पे ऑनलाइन घर बैठे पूरे यहाँ पर बहत्तर हजार रुपये का loan अप्रूव किया गया है, वो भी यहाँ पर बारह महीने की ईएमआई पर। इतना हमारा ईएमआई होगा अगर हम यहाँ से इतना अमाउंट का loan अप्लाई करेंगे तो। तो आप लोग देख सकते हो। तो आज मैं आपके लिए एक बहुत ही कमाल का loan ऐप जो है लेके आया हूं, जिस ऐप पे आप जो है घर बैठे अपना loan अप्लाई कर पाओगे। तुरंत आपको ऐप पे loan मिल जाएगा, पैसे मिल जाएंगे, जिसका ईएमआई आप जो है पेमेंट करते रहना। तो अगर आपको पैसे की जरूरत है और आप जो है घर बैठे अपना loan अप्लाई करना चाहते हो तो आप एक काम करना, सबसे पहले आप जो है इस ऐप को डाउनलोड करके ओपन कर लेना। ऐप का नाम है Shriram One App. इस ऐप को आप जो है डाउनलोड करके ओपन कर लेना, चाहे प्ले स्टोर से कर लेना, चाहे आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में ऐप का लिंक मिल जाएगा, लिंक पे क्लिक करके ऐप को डाउनलोड करके आप जो है ओपन कर लेना। अगर आपको घर बैठे loan अप्लाई करना है, पैसे चाहिए तो ठीक है, ओपन कर लेना। अब भाई लोग जैसे ही आप जो है ऐप को डाउनलोड करके ओपन करोगे, ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। आप एक काम करना, नीचे चले आना, यहाँ से आप जो है गेट स्टार्टेड पे टैप कर देना। फिर आपके सामने ऑप्शन ओपन हो जाएगा इस ऐप की सारी परमिशन यहाँ पर अलाउ करने का। तो आप एक काम करना, नीचे चले आना, प्रोसीड पे क्लिक करके ऐप की सारी परमिशन आप जो है वन बाय वन यहाँ पर अलाउ कर देना पहले। अब भाई लोग परमिशन अलाउ करने के बाद आपके सामने ऑप्शन ओपन हो जाएगा ऐप पे लॉगिन करने का। इसके लिए अपना एक यहाँ पर मोबाइल नंबर डाल के नीचे चले आना, टर्म एंड कंडीशन को एग्री करके आप जो है कंटिन्यू पे टैप कर देना। आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी जाएगा, ओटीपी डाल के नीचे से कंटिन्यू पे टैप कर देना। फिर आपका मोबाइल नंबर वेरीफाई हो जाएगा, आप लोग देख सकते हो। उसके बाद आप एक काम करना, फिर से जो है परमिशन अलाउ कर देना। अलाउ करने के बाद आपको इस ऐप पे अपना यूपीआई जो है रजिस्टर करना होगा, तब जाके आपका ऐप पे अकाउंट बनेगा और आप यहां से loan अप्लाई कर पाओगे। यूपीआई रजिस्टर करने के लिए आपको दो ऑप्शन मिल जाएंगे, आप अपना डायरेक्ट जो है बैंक अकाउंट ऐड करके यूपीआई बना पाओगे या फिर अपना रुपे क्रेडिट कार्ड ऐड करके यूपीआई बना पाओगे। जो आपको करना होगा सेलेक्ट करके कंटिन्यू पे टैप करना। फिर मैं यहाँ पर बैंक अकाउंट ऐड करके यूपीआई बनाऊंगा, तो यहाँ पर अपना बैंक अकाउंट हम जो है सेलेक्ट कर लेंगे, हमारा अकाउंट आ जाएगा। फिर अपना सिम सेलेक्ट कर लेना, कौन से सिम पे आपका अकाउंट लिंक है उसको सेलेक्ट करके कंटिन्यू पे टैप करना, परमिशन अलाउ कर देना, आपका सिम जो है वेरीफाई होगा, थोड़ा सा वेट कर लेना। अब भाई लोग वेट करने के बाद आप लोग देख सकते हो हमारा बैंक अकाउंट यहाँ पर वेरीफाई किया जा रहा है। उसके बाद अकाउंट आ चुका है, अकाउंट को सिलेक्ट करके नीचे से ऐड बैंक अकाउंट पे टैप कर देना, आपका अकाउंट यहाँ पर ऐड हो जाएगा और आपका इस ऐप पे अकाउंट यहाँ पर ओपन हो जाएगा, अकाउंट बन जाएगा, क्रिएट हो जाएगा। उसके बाद आप जो है ऐप के होम पेज पे चले आना, फिर नीचे चले आना। नीचे पे आपको यहाँ पर एक जो है सेक्शन मिल जाएगा लोन्स का। लोन्स वाले सेक्शन पे आप जो है काफी तरह का यहाँ से loan अप्लाई कर पाओगे। अगर आपको personal loan चाहिए तो आप यहाँ पर टैप कर देना फॉर पर्सनल नीड्स, यहाँ पर टैप करके। अब भाई लोग यहाँ पर टैप करने के बाद आपके सामने कई तरह के loan आ जाएंगे। पहला टू व्हीलर loan आ जाएगा, गोल्ड loan आ जाएगा, personal loan आ जाएगा, होम loan आ जाएगा। कौन सा loan आपको चाहिए वो चीज यहाँ पर क्लिक करके सेलेक्ट कर लेना। मैं आपको personal loan यहाँ पर अप्लाई करके दिखाता हूँ। इसके लिए हम जो है क्लिक कर देंगे personal loan पे। फिर हमारे सामने ऑप्शन ओपन हो जाएगा अपना पूरा डिटेल यहाँ पर डालने का। तो आप एक काम करना, अपना पूरा डिटेल आप यहाँ पर डाल देना। सबसे पहले अपने पैन कार्ड का पूरा नंबर डाल के नीचे आओगे, अपने एरिया का पिन कोड डाल देना, कितना आपको loan चाहिए वो अमाउंट आप यहाँ पर डाल के नीचे चले आना। loan पे कितने महीने का ईएमआई करवाना चाहते हो वो चीज सेलेक्ट कर लेना। फिर आप एक काम करना, नीचे से कंटिन्यू पे टैप कर देना। उसके बाद आपके सामने ऑप्शन ओपन हो जाएगा। आप एक काम करना, यहाँ पर अपना और जो है डिटेल डाल देना। सबसे पहले अपने पैन कार्ड का नंबर चेक कर लेना, फिर अपना पूरा नाम डाल के डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर डाल के जेंडर, ईमेल आईडी डाल के आप जो है कंटिन्यू पे टैप कर देना। फिर आपके सामने ऑप्शन ओपन हो जाएगा अपना पूरा एड्रेस यहाँ पर डालने का। जो एड्रेस आपके आधार कार्ड पे आपका होगा वही वाला सेम टू सेम एड्रेस आप यहाँ पर डाल देना पूरा, ठीक है। एड्रेस लाइन वन में, लाइन टू में, pin code, city, state, area सब कुछ आप जो है डाल के कंटिन्यू पे टैप कर देना। यहाँ पर टैप करने के बाद और नीचे आओगे तो अपना पूरा एड्रेस डालने के बाद आपके सामने ऑप्शन ओपन हो जाएगा एम्प्लॉयमेंट टाइप, क्या चीज करते हो वो चीज यहाँ पर क्लिक करके सेलेक्ट कर लेना। प्लस अपने एड्रेस पे कितने सालों से रह रहे हो, कैसा एड्रेस आपका है, खुद का है, रेंट पे रह रहे हो, कैसे रह रहे हो, वो चीज क्लिक करके सेलेक्ट करके सब कुछ यहाँ पर डाल के आप जो है कंटिन्यू कर देना। फिर आपके सामने ऑप्शन ओपन हो जाएगा अपना एम्प्लॉयमेंट टाइप यहाँ पर डालने का, जो चीज करते हो, कहाँ पे करते हो, कैसा काम है, सब कुछ यहाँ पर आप जो है बता देना। महीने कितना पैसा कमाते हो, कितना सैलरी है, सब कुछ आप यहाँ पर डाल देना, ठीक है। डाल के आप जो है सबमिट कर देना। अब भाई लोग सबमिट करने के बाद आपके सामने आपका loan यहाँ पर अप्रूव होके आ जाएगा। आपको हिसाब पे कितने अमाउंट का loan जो है मिलेगा, आपके सामने यहाँ पर loan आ जाएगा। आप लोग देख सकते हो हमको इस ऐप पे टोटल बहत्तर हजार रुपए का loan जो है अप्रूव किया गया है। हम यहाँ से बहत्तर हजार का loan अप्लाई कर पाएंगे। तो अमाउंट आपके सामने आ जाएगा। इसके लिए बस आप एक काम करना, टर्म एंड कंडीशन को एग्री करके आप यहाँ पर टैप कर देना गेट योर loan नाउ। यहाँ पर टैप करोगे तो आपके सामने ईएमआई सेलेक्ट करने का पेज ओपन हो जाएगा। आपको कितना loan चाहिए अमाउंट सेलेक्ट करके ईएमआई सेलेक्ट करके आप एक काम करना, नीचे से टर्म एंड कंडीशन को एग्री करके आप यहाँ पर टैप कर देना एक्सेप्ट नाउ। यहाँ पर टैप करोगे आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी जाएगा, ओटीपी डाल के आप जो है वेरीफाई पे टैप कर देना। फिर यहाँ पर आपको अपना केवाईसी करना होगा। इसके लिए आपको अपने आधार कार्ड का फोटो क्लिक करके अपलोड करना होगा। तो आप एक काम करना, अपने आधार कार्ड का फ्रंट और बैक दोनों फोटो आप यहाँ पर क्लिक करके अपलोड कर देना। अपलोड करने के लिए आप यहाँ पर अपलोड करके जस्ट आप नीचे से कंफर्म कर देना।
उसके बाद ऐसा पेज ओपन हो जाएगा, आप यहाँ से नेक्स्ट कर देना। फिर आप एक काम करना, यहाँ पर अपना जो है क्लिक करके सेल्फी जो है क्लिक करके अपलोड करके सबमिट कर देना। फिर आपके सामने आपका loan का डिटेल ओपन हो जाएगा, कितना loan अप्लाई कर रहे हो, कितने महीने के लिए कर रहे हो, कितना ईएमआई होगा, सब कुछ चेक कर लेना। अगर आपको loan चाहिए तो आप एक काम करना, नीचे चले आना, टर्म एंड कंडीशन को एग्री करके आप यहाँ पर टैप कर देना एक्सेप्ट वाले ऑप्शन पे। फिर आपके सामने ऑप्शन ओपन हो जाएगा अपना बैंक अकाउंट ऐड करने का, जो से अकाउंट पे आपको यहाँ पर loan का पैसा चाहिए। तो आप एक काम करना, अपना अकाउंट का पूरा डिटेल यहाँ पर डाल देना, IFSC code, account number, bank का नाम, अकाउंट होल्डर नेम, सब कुछ यहाँ पर डाल के आप जो है ऐड कर देना। फिर आपके सामने ऑप्शन ओपन हो जाएगा loan का एग्रीमेंट यहाँ पर साइन करने का। इसके लिए आप एक काम करना, नीचे चले आना, दोनों टर्म एंड कंडीशन को एग्री करके आप यहाँ पर टैप कर देना एक्सेप्ट वाले ऑप्शन पे। फिर आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी जाएगा, ओटीपी डाल के आप जो है सबमिट कर देना। फिर आपका काम हो जाएगा। बस आपको एक स्टेप और जो है कंप्लीट करना होगा, अपना ई मैंडेट करना होगा। तो आप एक काम करना, ई मैंडेट के लिए आपको दो ऑप्शन मिल जाएंगे, नेट बैंकिंग, डेबिट कार्ड, दोनों में से कोई एक ऑप्शन सेलेक्ट करके ई मैंडेट आप जो है कंप्लीट कर लेना। उसके बाद आपका काम हो जाएगा, loan आपका अप्लाई हो जाएगा। अब भाई लोग जैसे ही आपका loan यहाँ पर ऐप पे अप्लाई हो जाता है, loan अप्लाई होने के बाद आपके अकाउंट पे आने में मिनिमम यहाँ पर 24 घंटे से लेकर 48 घंटे का टाइम लगेगा, तो आप जो है वेट कर लेना। तो भाई लोग ऐसे करके आप जो है इस ऐप पे अपना घर बैठे loan अप्लाई कर पाओगे। मैंने आपको लाइव जो है इस ऐप पे loan अप्लाई करने का प्रोसेस करके दिखा दिया। I hope आप करना जान गए होंगे। अगर आपको वीडियो जो है पसंद आई हो, वीडियो को Like करके चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना। साथ में अगर आपको ऑनलाइन अर्निंग करना है, घर बैठे पैसे कमाने हैं, तो यार हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो, क्योंकि मैं आपको टेलीग्राम चैनल पे कई सारे ऑनलाइन अर्निंग के कैशबैक ऑफर जो है देता रहता हूँ। जल्दी जाओ ज्वाइन कर लो, लिंक आपको इसी वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आपको अर्निंग करना है तो जल्दी जाओ ज्वाइन कर लो।